Hello student, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY. आज के इस वीडियो में हम आप सभी को बिल्कुल लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि जो आप सभी की बोर्ड परीक्षा की कॉपी चेक हो रही है वो इस बार आप सभी की बोर्ड परीक्षा की कॉपी kaise check हो रही है और क्या देखकर एग्जामिनर आपकी कॉपी में आपको पूरे के पूरे नंबर दे रहे हैं और क्या देखकर आपके नंबर काट दे रहे हैं या आपको फेल कर दे रहे हैं।
और कुछ स्टूडेंट किसी भी क्वेश्चन का आंसर न आने पर उसे बनाकर लिखें, अपने शब्दों में लिखें, तो एग्जामिनर जो है, जो आपकी बोर्ड परीक्षा की कॉपी चेक करने वाले टीचर हैं, तो आपको उस क्वेश्चन के आंसर पे नंबर दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, और अगर नंबर दे रहे हैं तो कितने नंबर दे रहे हैं, सब कुछ हम आप सभी को लाइव प्रूफ इस वीडियो में दिखाएंगे। बोर्ड एग्जाम की कॉपी में वो कौन सी चार गलतियां हैं जो कि कई स्टूडेंट के द्वारा किया गया है और जिससे जो एग्जामिनर है जो आपकी कॉपी को चेक कर रहे हैं वो ऐसे स्टूडेंट जो चार गलतियां अपनी कॉपी में किए हुए हैं, ठीक है, उसके नंबर काट दे रहे हैं, तो वो कौन सी चार गलतियां हैं जो आप लोग को अपने एग्ज़ाम की कॉपी में अगर आप लोग किए हो तो आपके नंबर भी कट रहे हैं। तो यहाँ पे हम आप सभी को बताएंगे और एग्जामिनर किस स्टूडेंट को बिल्कुल एक भी नंबर नहीं दे रहा है और फेल कर दे रहा है, कैसे स्टूडेंट को, ठीक है, सब कुछ हम आप सभी को इस वीडियो में बिल्कुल लाइव बताएंगे। आप लोग सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि किस तरह से आपकी कॉपी चेक हो रही है और एग्जामिनर आपको कैसे नंबर दे रहे हैं, कहाँ पर कितने नंबर आपको मिल रहे हैं।
तो यहाँ पे देखिए आप सभी की क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड की कॉपियाँ इस तरह से चेक हो रही है। यहाँ पे कई एग्जामिनर बैठे हुए हैं और इनको कई कॉपियाँ मिली हुई है, ठीक है। इस तरह से आप सभी की कॉपियों को सभी एग्जामिनर चेक कर रहे हैं। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है और आप लोग उसके आंसर को बनाकर लिखे हुए अपने शब्दों में लिखे हुए हो तो एग्जामिनर जो होते हैं आपको पूरे के पूरे नंबर देते हैं, ठीक है। देखिए इस तरह से क्या करा, यहाँ पे देखिए एग्जामिनर इस तरह से आपकी कॉपियों को चेक करा है। वो एक एक लाइन को कभी भी मिलाकर के एग्जामिनर जो होते हैं वो आपकी कॉपी को नहीं चेक करते हैं। बस यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर डाला हुआ होना चाहिए और इस तरह से, ठीक है, हेडिंग वगैरह डाला है तो आपको पूरे नंबर मिलते चले जाएंगे, क्योंकि एग्जामिनर जो होते हैं वो जितना कॉपी चेक करेंगे उनको उतने ही पैसे मिलते हैं। तो यहाँ पे देखिए अगर आप लोगों ने बनाकर किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिखे हो, पाँच नंबर का क्वेश्चन है तो एग्जामिनर जो है वो आप सभी को चार नंबर तीन नंबर इस तरह से दे देंगे, इससे कम बिल्कुल भी नहीं देंगे, ठीक है। और इसी तरह से आपको नंबर देते चले जाएंगे। और कुछ स्टूडेंट अपनी कॉपी में कुछ गलतियां कर बैठते हैं जिससे एग्जामिनर जो होते हैं वो उनके नंबर काट देते हैं या उन्हें फेल कर देते हैं। तो इस तरह से देखिए सबसे पहला कि पुअर हैंड राइटिंग, यानी बहुत ही ख़राब हैंड राइटिंग, इस तरह से देखिए अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इसमें कटपिट वगैरह किया हुआ है। और इस तरह से देखिए यहाँ पे कुछ फालतू शब्दों का यूज़ कर देते हैं स्टूडेंट अपनी कॉपी में इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे देखिए इस तरह से पैसे लगा दिए। यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है आप लोग खुद पढ़ सकते हो पहली पहली बार।
इस तरह से देखिए जो स्टूडेंट होते हैं वो किसी भी क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो वो इसी तरह से सर पास कर देना, मेरी माँ नहीं है, मेरे पापा मुझे बहुत मार डालेंगे, ठीक है। इस तरह से देखिए लिखा हुआ है स्टूडेंट। ऐसे अगर आप लोग लिखे हो, यही सब गलतियां हैं जिससे एग्जामिनर जो होते हैं वो आपको फेल कर देते हैं, आपके नंबर काट देते हैं।
ये सब बेकार की बातें और फालतू चीज़ें लिखने से एग्जामिनर जो होते हैं आपको एक भी नंबर नहीं देते। इससे अच्छा है कि आप लोग किसी भी क्वेश्चन के आंसर को बनाकर अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पे देखिए एक स्टूडेंट इस तरह से इस क्वेश्चन के आंसर को बनाकर लिखा है, तो यहाँ पे देखिए दो नंबर जो है वो एग्जामिनर यहाँ पे दिए हुए। इस तरह से आपको बनाकर लिखना है, ठीक है। जितना भी आपको आता है टूटी फूटी शब्दों में ही बनाइए, लेकिन उसको बनाकर लिखिए, वहाँ पे एग्जामिनर आपको नंबर देंगे। और हाँ, ज़्यादा कट क्रॉस बिल्कुल भी मत कीजिए, आपकी काफ़ी बेकार लगेगी अगर आप लोग इस तरह से कट क्रॉस करोगे और गंदी हैंड राइटिंग में लिखोगे तो, ठीक है। इस तरह से आप लोग किसी भी क्वेश्चन को, यानी कि अगर पूरा हो जा रहा है तो अगर आप लोगों ने दो लाइन छोड़ छोड़ कर लिखे हुए अच्छे तरीके से आप लोग लिखे हो तो आपको एग्जामिनर नंबर दे रहे। आप लोग बनाकर ही लिखे हो किसी क्वेश्चन का आंसर, ट्रिक से ही किसी क्यों ना ही लिखे हो, लेकिन आपको नंबर मिल रहे। लेकिन आप लोग अगर फालतू चीज़ों को लिखोगे तो आपको नंबर नहीं मिल रहा है। यही सब गलतियाँ हैं जिससे देखिए यहाँ पे इस तरह से, ठीक है, यही सब गलतियां हैं जो कि एग्जामिनर आपको फेल कर देते।
जो एग्जामिनर होते हैं वो आप सभी की बोर्ड की कॉपियों को काफ़ी जल्दी जल्दी चेक करते हैं, वो एक एक शब्द को कभी भी मिलाकर चेक नहीं करते। इस तरह से देखिए कॉपी को चेक कर रहे हैं एग्जामिनर। अब देखिए अगर आप लोगों ने इस तरह से देखिए यहाँ पे समीकरण लिखा हुआ है, फिर गरीब हूँ प्रभु दया करिए, मैं बहुत गरीब हूँ दया करना सर जी, इस तरह से लिखा हुआ है। अब देखिए यहाँ पे कुछ समीकरण लिखे हुए तो इससे उनको एक नंबर मिलेंगे, अगर दो नंबर का क्वेश्चन है एक नंबर मिलेगा। लेकिन यहाँ पे ये प्रभु दया करना, ये सब क्या लिखे हो आप लोग, इससे आपके नंबर कट जा रहे हैं, ठीक है। इस बार जो स्टूडेंट है वो काफ़ी ज़्यादा इस तरह से लिखे हुए हैं, उनके काफ़ी ज़्यादा इस तरह से जो लिखा हुआ शब्द है वो वायरल भी हो रहे हैं। इस तरह से मुझे कुछ ऐसी, ठीक है, बोर्ड की कॉपियाँ मैं पिछले पाँच सालों से चेक कर रही हूँ, तो मुझे भी इस तरह से कई ऐसे स्टूडेंट की कापियाँ मिली जो इस तरह से फालतू चीज़ों को लिखे हुए थे, ठीक है। लेकिन मैंने, मेरे अंदर दया आया और मैं अगर कोई क्वेश्चन पाँच नंबर का है तो इस तरह से उनको तीन नंबर चार नंबर इस तरह से हमने दे दिया, ठीक है, और उनको पास कर दिया। किसी भी स्टूडेंट को हम कभी भी फेल नहीं करते हैं इस तरह से, क्योंकि देखिए हर एक टीचर हमारे जैसे नहीं होंगे, इसलिए आप लोग इस तरह से लिखने के अलावा आप लोग अगर किसी भी क्वेश्चन के आंसर को किसी ट्रिक से क्यों न लिखे हो, हमारे चैनल पे हमने आपको कई ट्रिक बताया है, और अगर आप लोग बनाकर लिखे हो तो आपको जो एग्जामिनर होते हैं, सभी एग्जामिनर की बात हम कर रहे हैं, आपको सभी एग्जामिनर आपको नंबर देंगे। और कुछ स्टूडेंट हैं जो कि अपनी कॉपी में काफ़ी ज़्यादा पैसे भी लगा रखे हैं, कुछ लिखा ही नहीं है कोई स्टूडेंट और वो सादा पेज इस तरह से छोड़ा हुआ है और काफ़ी ज़्यादा पैसे लगाए हैं। तो देखिए इस तरह से पैसे लगाने से भी आपको नंबर नहीं मिलते। अगर आप लोगों ने कुछ ना कुछ लिखा हुआ है, अगर आपका तेईस नंबर पे पास मार्किंग है और आप लोग ठीक है बीस नंबर लाए हो और कुछ पैसे रखे हो तो एग्जामिनर अपनी तरफ से आपके पैसे लेकर के तीन नंबर दो नंबर अधिक देकर आपको पास कर देगा। सिर्फ यही बेनिफिट होता है आपको पैसे रखने से। और ये नहीं कि आप लोग पैसे रखे हो सादा पेज छोड़े हो तो आपको टीचर पूरे के पूरे नंबर देकर काफ़ी अच्छे नंबर आपको दे दे, ऐसा कोई भी बात नहीं है। आपको सिर्फ पास मार्किंग ही पैसे रखने से दिया जाता है, ठीक है। आप लोग की देखिए हैंडराइटिंग ख़राब है तो आप लोग अगर शुरू के दो से तीन पेज अच्छे हैंडराइटिंग में लिखे हो तो आपको एग्जामिनर पूरे के पूरे नंबर यहाँ पे आपको देते चले जा रहे हैं, ठीक है। इस तरह से आपकी कॉपियाँ इस बार चेक हो रही है और ऐसे ही आप सभी को नंबर मिल रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही हम आप सभी की डेली बोर्ड एग्जाम की जो कॉपी है उसको चेक करने जाते हैं। तो आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। हम आप सभी को सभी जितने भी जैसे भी कॉपियाँ चेक हो रही है सभी वीडियो हम आप सभी को दिखाएंगे।
आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। और हमारे चैनल पे बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड सभी ट्रिक और टिप्स की वीडियो है, अगर आप लोग नहीं देखे हो तो एक बार आप लोग हमारे चैनल पे विजिट जरूर करें। आप लोग इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। Thanks, all the very best, bye bye.